कोरोना काल में लगातार प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नई नई स्कीमें चलाई, जिससे कि आम नागरिक को इस कोरोना काल के अंदर सहूलियतें मिल सके, दिक्कतें ना हो। आज हमारे साथ वार्ड 20 से सभासद हैं ठाकुर Rajneesh Singh. रजनीश भाई, क्या कार्यक्रम इस वक्त वार्ड में चल रहे हैं? क्योंकि कोरोना काल है और कोविड यानी कोरोना की चैन को तोड़ने के लिए सरकार भी लगातार प्रतिबद्ध है और नई नई स्कीम चला रही है और प्रशासन भी लगातार ये योजना बना रहा है कि किसी न किसी तरीके से इस कोरोना काल के बीच में हम कोरोना की चैन को ब्रेक करें। आपके वार्ड में क्या इस वक्त कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं इसको लेकर?
सबसे पहले तो मैं आपको नमस्कार करना चाहता हूँ और हिंदी नेशन न्यूज़ का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो मेरे वार्ड का हाल जानने के लिए आज मेरे घर तक आए हैं। तो मैं भैया आपको बता देना चाहता हूँ कि हमारे वार्ड में एक तो रेगुलर सैनिटाइजिंग का काम किया जा रहा है और सरकार द्वारा जो भी योजना आ रही है उसे हंड्रेड प्रतिशत लोगों के पास पहुँचाने का पूरा का पूरा प्रयास हमारे द्वारा किया जा रहा है। और सरकार द्वारा कुछ दवाइयाँ भी आई थी जो कहीं ना कहीं संक्रमित होने के आसार पर लोगों को देनी थी, वो भी हमने लोगों को प्रोवाइड की हैं।
जी। अच्छा, एक योजना सरकार ने चलाई है अभी योगी, हाल ही में योगी सरकार ने चलाई है, एक हजार रुपये रेडी पटरी खोमचे वालों के। तो मैं एक दिन देख रहा था कि आप, मैंने बीच में फ़ोन भी किया था, मैं इधर से निकल कर जा रहा था, आप कुछ फार्म भरवा रहे थे, तो कितने लगभग फार्म आपने भरवाए हुए, क्या वो योजना है और किस व्यक्ति को मिल सकती है?
हाँ भैया जी, वो योजना सरकार ने ये रेहड़ी पटरी मज़दूरों के लिए निकाली है। उसमें हम लोगों को चिन्हित करके जो इस योग्य हैं, जो परेशान हैं, गरीब हैं, रेहड़ी पटरी मज़दूर वाले, उन्हें हज़ार रुपये की सहायता हमें प्रमाणित करके अपने लेटर पे उन्हें देनी है। वो कहीं ना कहीं भैया पचास फार्म मैंने अपने वार्ड के नगर पालिका में कल के दिनांक उन्नीस उनतीस तारीख में जमा करे हैं।
जमा करें। अच्छा <clears throat> सभासद जी, एक राशन वालों को लेकर बड़ा वो चल रहा है कि कोई कह रहा है कि राशन हमें मिलता नहीं है, लेकिन सरकार ने ऐसी योजना चलाई कि भाई इस कोविड काल के अंदर राशन फ्री दिया जाए और लगातार इस योजना के अंतर्गत राशन लोगों को फ्री मिल रहा है, तो आपके वार्ड की क्या स्थिति है?
भैया हमारे यहाँ स्थिति राशन के विषय में बहुत अच्छी है, क्योंकि शुरू शुरू में ही हमने करीबन करीबन भैया 200 राशन कार्ड अपने वार्ड में बनवा दिए थे।
जी।
उसके बाद जो हमारे राशन डीलर हैं, जो हमारे क्षेत्र वार्ड नंबर 20 में पड़ते हैं, वो अभय सिंह हैं, जो कि भैया सौ प्रतिशत हमें सहयोग करते हैं।
जी।
हर महीने 10 से 15 लोगों को जिनके राशन कार्ड इस वक्त नहीं बने हैं, हम उनके पास भेजते हैं भैया, और वो हमारी पूरी मदद करते हैं और लोगों का सहयोग करते हैं।
जी।
हालांकि उनका परसों भी फ़ोन मेरे पास आया कि भैया पाँच तारीख को फिर राशन बटेगा, जो भी लोग रह गए हैं तो आप उन्हें भेज दीजिए, मैं उन्हें राशन दे दूंगा। तो भैया मैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
तो मैं आपको बता दूं कि राशन की जो व्यवस्था है सरकार की तरफ से उन लोगों के लिए राशन फ्री दिया जा रहा था जो लोग इस कोरोना काल से जूझ रहे हैं, जो गरीब लोग हैं, और उसके लिए सभासद जी ने बताया कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास किसी कारणवश राशन कार्ड नहीं बना है। तो ऐसा नहीं है कि राशन कार्ड यदि पात्र है, गरीब है और उसकी आर्थिक व्यवस्था ठीक नहीं है, उसको राशन कार्ड नहीं है तो राशन नहीं मिलेगा। ऐसे लगभग 10 से 15 लोगों को सभासद की तरफ से एक संवेदना दी गई, एक लेटर जारी किया गया कि भाई इनको ये पात्र लोग हैं, किसी कारणवश इनका राशन कार्ड नहीं बना है। तो इन्होंने जो राशन डीलर है अभय सिंह, उनको बोला और उन्होंने उन लोगों को बिना राशन कार्ड के भी किसी न किसी तरीके से सहयोग करते हुए उनको राशन दिया। अब बात आती है सैनिटाइजेशन की, तो सैनिटाइजेशन का किस तरीके से कार्यक्रम चल रहा है?
सैनिटाइजिंग भैया मैं अपने वार्ड में करीबन करीबन नौ से दस बार करवा चुका हूँ अभी तक। उसमें से भैया मतलब जैसे हम एक दिन में, जैसे हमारे वार्ड में प्रताप विहार, धर्म विहार और गीतांजलि विहार का क्षेत्र है, तो हम एक एक दिन में भैया इसे कवर करते हैं। एक दिन गीतांजलि विहार, एक दिन धर्म विहार, एक दिन प्रताप विहार। अब भैया हर तीसरे या चौथे दिन हम सैनिटाइजिंग करवाने का कार्य कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी तरीके से सफल हो रहा है।
अच्छा <clears throat> Rajneesh भाई, <clears throat> एक कैंपेन चलाया है ऑलवेज विद you आपकी नगर पालिका की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से।
जी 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 जी
उसके बाद ऑलवेज विद you का मतलब है कि हमेशा आपके साथ।
जी।
ऑलवेज विद you के तहत आपकी नगर, आपके वार्ड में भी कुछ ऐसा कैंपेन चलाया जा रहा है कि जो व्यक्ति परेशान है या जिसको लगता है कि हाँ भाई उसको मदद मिलनी चाहिए, तो आपकी क्या एक टीम बनी हुई है या फिर आप सीधा उन लोगों से मिल रहे हैं? अगर आपसे कोई मिलना चाहता तो कैसे इस ऑलवेज विद you के जरिए मिलेगा?
जी भैया, उसमें हमारी चेयरमैन रीना गजेंद्र भाटी जी ने हमारी मीटिंग ली थी।
जी।
उसमें दस सभासदों को चुना गया था। हमारी मीटिंग नगर पालिका में हुई थी। अधिशासी अधिकारी जी भी मौजूद थे उसमें, सैनिटाइजर इंस्पेक्टर वो भी मौजूद थे।
जी।
उसमें भैया ये था, जो भी गरीब व्यक्ति जो कोरोना काल में मृत्यु हो रही है जिनकी, उनके परिवार को भैया पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक मदद की जाए।
जी।
उसमें भैया कहीं ना कहीं अभी हमारे यहाँ तो भैया ऐसी कोई दुर्घटना हुई नहीं है, ना हम चाहते हैं ऐसा कुछ हो, लेकिन नगर पालिका ऑलवेज विद you का मतलब यही था कि सभासद उसे सूचित करेगा जो भी उसके वार्ड में दुर्घटना होगी, और नगर पालिका रीना गजेंद्र भाटी द्वारा, चेयरमैन द्वारा उन्हें पाँच हज़ार रुपये का सहयोग दिया जाएगा नगर पालिका द्वारा।
यानी कि एक योजना सरकार ने चलाई है कि भाई किसी के भी शव को बिना दाह संस्कार, बिना अंतिम संस्कार के नदियों में बहा बहाना नहीं चाहिए। और खुद मुख्यमंत्री जी ने इस बात को आगे आकर कहा था। तो इसी के तहत नगर पालिका और नगर निगम और शहरी क्षेत्रों में योजना चलाई गई है। और आपको बता दूं कि यदि ईश्वर ना करे और कोरोना काल में किसी की मृत्यु हो जाती है और वो लोग सक्षम नहीं है, तो नगर पालिका द्वारा उस व्यक्ति के शरीर का अंतिम संस्कार कराएगी और उसके लिए कुछ धनराशि भी नगर पालिका ने आ, आ, कही है।
आपने बताया कि टीम भी आपके साथ काम करती है, वो कौन लोग हैं जो लगातार कंधे से कंधा मिलाकर, एक छोटा सा पद है आपके पास, बहुत बड़ा पद तो नहीं है सभासद का, लेकिन मैं देखता हूँ कि लगातार आप जब भी मैं आपको फ़ोन करता हूँ तो आप कहते हैं कि आज मैं यहाँ कार्य करवा रहा हूँ, आज मैं इधर कार्य करवा रहा हूँ, तो वो टीम कौन सी है जो आपके साथ काम कर रही है?
भैया वो टीम टीम जो है वो निगरानी समिति है जो हमारे वार्ड में दस बारह लोगों की बनाई गई है। हमारे वार्ड में भैया हम वैसे तो मैं सभासद हूँ लेकिन पंद्रह बीस लोग हैं जो हमारे भाई हैं वो बिल्कुल सभासद के तौर पे ही काम करते हैं। भैया हमने उन्हें तीन तीन गलियों की ज़िम्मेदारी दे रखी है।
जी।
जैसे किसी को भी तीन गली की ज़िम्मेदारी रखी है वो अपने रोज़ उन तीन गलियों का हालचाल लेता है। उसमें कोई भी दिक्कत होती है तो हमारा एक ग्रुप बन रखा है व्हाट्सएप पे वो उस ग्रुप में डालता है कि भैया ये समस्या हो रही है तो अगले दिन हम उस समस्या को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं।
जी। अच्छा सभासद जी, चेयरमैन साहब ने एक लेटर लिखा था वैक्सीनेशन सेंटर को लेके। हालांकि पहले मैंने खबर करी थी इससे पहले भी कि वैक्सीनेशन सेंटर का मैंने हाल जाना, उसके बाद मैंने एक खबर करी थी कि वैक्सीनेशन सेंटर बढ़ने चाहिए। चेयरमैन साहब ने भी एक लेटर लिखा था, डीएम साहब भी आए थे। आपको लगता है कि वैक्सीनेशन सेंटर जल्द आप मांग करते हैं इसकी कि जल्दी बनना चाहिए एक और?
जी जी आपने बहुत अच्छा सवाल किया था और बहुत अच्छी मांग आपकी थी और चेयरमैन साहब ने भी डीएम साहब से उस दिन बिल्कुल वही प्रस्ताव रखा था जो आपने मांग करी थी और वो कहीं ना कहीं सौ परसेंट सफल है और आपको एक हफ़्ते के अंदर वैक्सीनेशन सेंटर जो हमारा मंगल बाज़ार वाला रोड है वहीं आपको एक हफ़्ते में वैक्सीनेशन सेंटर मिलेगा जो डीएम साहब आश्वासन दे के गए हैं।
जी। और यदि कोई जेन्युइन व्यक्ति परेशान है, किसी को नीड है और वो पात्र है, तो वो खुद सभासद जी से आके मिले और अपनी परेशानी बताए और उसका हल, मैं सही कह रहा हूँ ना? बिल्कुल भाई, उसका हल निकाला जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। मैं भी अनुरोध करना चाहता हूँ अपने वार्ड नंबर 20 के लोगों से और पूरे खोड़ा के लोगों से कि आप ज़रूरी काम से ही घर से बाहर निकलें। आपके लिए काम करने के लिए हम लोग तैयार हैं, हमारी टीम तैयार है। जिस भी चीज़ की आपको ज़रूरत हो आप हमें फ़ोन करें, हम तुरंत उपलब्ध कराएँगे और आप अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें।